दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आप लोगों का एक बार फिर से। मैं हूं आचार्य के तिवारी, आपका साप्ताहिक राशिफल लेकर हाजिर हैं। जानेंगे 2 दिसंबर से लेकर 8 दिसंबर के बीच का सप्ताह यह आपके लिए कैसा रहेगा। इस सप्ताह नौकरी, व्यापार, सेहत, करियर और वैवाहिक जीवन के लिए कैसा रहेगा। सभी सवालों के जवाब चंद्र राशि के अनुसार साप्ताहिक राशिफल में जानते हैं। सबसे पहले बात करते हैं मेष राशि वालों के लिए। तो मेष राशि के जातकों के लिए दिसंबर महीने का पहला सप्ताह शुभता और सौभाग्य को लिए हुए है। यदि आपके मन में किसी चीज़ की असफलता को लेकर नकारात्मकता के विचार पनप रहे थे तो इस सप्ताह के पहले ही दूर होते नजर आएंगे। आपके भीतर आत्मविश्वास में वृद्धि होगी और आप पूरे मनोयोग से अपने कार्यों को अंजाम देंगे। इस सप्ताह करियर, कारोबार से संबंधित यात्राएं सुखद एवं लाभप्रद साबित होंगी। रोजी रोजगार की दिशा में किए गए प्रयास सफल होंगे। व्यवसाय के विस्तार की योजना को फलीभूत करने के लिए आप नए सिरे से कार्य करना प्रारंभ करेंगे और इस संबंध में बड़ा निवेश भी कर सकते हैं। इस सप्ताह आपको घर और बाहर दोनों जगह अपेक्षित सहयोग और समर्थन मिलेगा। समाज सेवा और राजनीति से जुड़े लोगों की लोकप्रियता में बढ़ोतरी होगी और मान सम्मान भी प्राप्त होगा। सप्ताह के पहले किसी मांगलिक उत्सव में भाग लेने का अवसर प्राप्त हो सकता है। सप्ताह के अंत में ऋण, रोग और शत्रुओं से मुक्ति मिलती हुई नजर आएगी। इस दौरान कोर्ट कचहरी के मामलों में फैसला आपके हक में आ सकता है। रिश्ते नाते इस सप्ताह अनुकूल रहेंगे। प्रेम संबंध मजबूत होंगे। वैवाहिक जीवन आपका बहुत अच्छा रहेगा। आपके लिए उपाय है, प्रतिदिन हनुमत उपासना करें तथा मंगलवार को बजरंग बली को सिंदूर का चोला चढ़ाएं। बात करते हैं वृष राशि वालों के लिए। तो वृषभ राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह मिश्रित फलदायी रहने वाला है। इस सप्ताह आपको कोई भी कार्य बहुत सोच समझकर करने की आवश्यकता रहेगी। किसी भी कार्य को जल्दबाजी अथवा असमंजस की स्थिति में करने की भूल ना करें, अन्यथा आपको बड़ा नुकसान झेलना पड़ सकता है। सप्ताह के पहले में नौकरी पेशा लोगों के सिर पर कामकाज का अतिरिक्त बोझ बना रहेगा। इस दौरान आपके छोटे-छोटे कार्यों को करने में भी ज़्यादा परिश्रम और प्रयास करने पड़ सकते हैं। इस दौरान कार्यों में अनावश्यक अवरोध यानी बाधा उत्पन्न होने से आपका मन थोड़ा सा अच्छा नहीं रहेगा। इस दौरान वृष राशि के जातकों को धैर्य से काम लेते हुए मन में निराशा के भाव आने से खुद को बचाना होगा। सप्ताह के मध्य में किसी इष्ट मित्र अथवा परिजन की मदद से आप स्थितियों को कुछ हद तक संभालने में सक्षम होंगे। इस सप्ताह आपको अपने रिश्ते नाते को बेहतर बनाए रखने के लिए विशेष प्रयास करने की आवश्यकता रहेगी। इसके साथ ही किसी भी पारिवारिक मसले को संवाद के जरिए दूर करने का प्रयास सफल होगा। प्रेम संबंध में सावधानी के साथ आगे बढ़ें और उसका बेवजह प्रदर्शन करने से बचें। स्वयं के साथ जीवन साथी की सेहत का भी इस हफ्ते ध्यान रखें। आपके लिए उपाय है, प्रतिदिन स्फटिक के शिवलिंग पर सफेद चंदन लगाकर शिव महिमा स्तोत्र का पाठ करें। अब जानते हैं मिथुन राशि वालों के लिए। तो मिथुन राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह बहुत ही अच्छा साबित होगा। सप्ताह के पहले में आपको कोई बहुप्रतीक्षित समाचार मिल सकता है, जिससे घर में खुशियों का माहौल रहेगा। रोजी रोजगार की दिशा में प्रयासरत लोगों की मनोकामना पूरी हो सकती है। बीते कुछ समय से जिन समस्याओं को लेकर आप परेशान चल रहे थे, इस सप्ताह उनका समाधान निकलता हुआ नजर आएगा। शत्रुओं और विरोधियों पर आप विजय हासिल करेंगे।
विरोधी खुद समझौते की पहल कर सकते हैं। इस सप्ताह आपको कोर्ट कचहरी से जुड़े मामलों से मुक्ति मिल सकती है। यदि आप लंबे समय से भूमि भवन के क्रय विक्रय की योजना बना रहे हैं तो इस सप्ताह आपकी यह मनोकामना पूरी हो सकती है। हालाँकि कोई भी सौदा करने से पहले अपने शुभचिंतकों की सलाह लेना ना भूलें। व्यवसायियों के लिए समय बेहद शुभ है। इस सप्ताह आपको अपेक्षा से अधिक लाभ होगा और बाजार में आपकी धाक बनेगी। बाजार में फंसा धन अप्रत्याशित रूप से निकल सकता है। घर में मांगलिक कार्य संपन्न होंगे। सप्ताह के अंत में किसी धार्मिक यात्रा के योग बनेंगे। लव लाइफ शानदार बनी रहेगी। परिवार के साथ हँसी खुशी समय बिताने के खूब अवसर प्राप्त होंगे। आपके लिए उपाय है प्रतिदिन रिद्धि सिद्धि के दाता भगवान श्री गणेश की पूजा में उनकी चालीसा का पाठ करें। बात करते हैं कर्क राशि वालों के लिए, तो कर्क राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह थोड़ा उतार चढ़ाव लिए रहने वाला है। इस सप्ताह आपको अपने कार्य क्षेत्र में अधिक परिश्रम और प्रयास करने की आवश्यकता बनी रहेगी। सप्ताह की शुरुआत में आपके जीवन में काफी आपाधापी बनी रहेगी। कामकाज के सिलसिले में लंबी दूरी की यात्रा संभव है। यात्रा थकान भरी तथा उम्मीद से कुछ कम फल देने वाली साबित होगी। कर्क राशि के जातकों को इस सप्ताह अपनी वाणी और व्यवहार में नियंत्रण रखने की बहुत जरूरत रहेगी, अन्यथा बनते काम भी बिगड़ सकते हैं। यदि आप अपने ऊपर भरोसा बनाए रखते हैं तो अंततः कार्य की सिद्धि संभव है। इसलिए किसी के बहकावे में ना आएं और पूरे मनोयोग से अपने कार्य को अंजाम देने का प्रयास करें। इस सप्ताह छात्रों का मन पढ़ाई से उचट सकता है। सप्ताह के मध्य में आपको मौसमी बीमारियों को लेकर सतर्क रहने की आवश्यकता रहेगी। इस दौरान अचानक से आपके सिर पर कुछ बड़े खर्चे भी आ सकते हैं, जिससे आपका बना बनाया बजट बिगड़ सकता है। कर्क राशि के जातकों को इस सप्ताह जो भी अपने परिवार के जन हैं उनसे अपेक्षित सहयोग कम मिल पाएगा। लव लाइफ में कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर कुछ मनमुटाव हो सकता है। आपके लिए उपाय है प्रतिदिन भगवान शिव को दूध एवं जल चढ़ाकर शिव जी का स्तोत्र का पाठ करें। बात करते हैं कर बात करते हैं सिंह राशि वालों के लिए, तो सिंह राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह बहुत ही अच्छा और शुभता लिए हुए रहेगा। इस सप्ताह आपको मेहनत का पूरा फल प्राप्त होगा। सप्ताह के पहले में कुछ कार्यों को पूरा करने के लिए आपको थोड़ा बहुत संघर्ष करना पड़ सकता है, लेकिन उसमें सफलता अवश्य मिलेगी। इस सप्ताह आप सकारात्मक विचार को बनाए रखें और अपने मन में भूल कर भी हीन भावना ना लाएं। सिंह राशि के जातकों को सप्ताह के पहले में ही रोजी रोजगार से जुड़ा कोई बड़ा अवसर भी प्राप्त हो सकता है। यह समय विदेश से जुड़कर काम करने वालों के लिए अत्यंत ही शुभ साबित होगा। हालाँकि व्यवसाय में यदि आप बड़ी पूंजी निवेश करने की सोच रहे हैं तो इसका निर्णय बहुत सोच समझकर अपनी परिस्थितियों को ध्यान में रखते हुए ही लें। नौकरी पेशा लोगों की मनचाहे जगह पर तबादले की या पदोन्नति से जुड़ी कामना पूरी हो सकती है। रिश्ते नातों को बेहतर बनाए रखने के लिए सिंह राशि के जातकों को इस सप्ताह अपने मित्रों और परिवारजनों का उपहास करने से बचना चाहिए। पारिवारिक सदस्यों के साथ अपना व्यवहार सौहार्दपूर्ण बनाए रखें। भूल कर भी किसी का दिल दुखाने की गलती ना करें। प्रेम प्रसंग में परस्पर भावनाओं का आदर करें और सम्मान करें। वैवाहिक जीवन आपका बहुत अच्छा रहेगा।
आपके लिए उपाय है प्रतिदिन भगवान श्री विष्णु जी की पूजा में विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें। अब जानते हैं कन्या राशि वालों के लिए, तो कन्या राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह अत्यंत शुभ और मनचाही कामयाबी देने वाला साबित होगा। सप्ताह की शुरुआत से आपको अपने कार्यों में सफलता और कारोबार में लाभ मिलता हुआ नजर आएगा। सप्ताह की शुरुआत में आप अपनी सुख सुविधा से जुड़ी किसी महँगी चीज को खरीदने का विचार बना सकते हैं। नौकरी पेशा लोगों को सप्ताह की शुरुआत में लंबी अथवा छोटी दूरी की यात्रा करनी पड़ सकती है। यह सप्ताह संपत्ति से जुड़े कार्यों को लेकर काफी सकारात्मक रहेगा। इस सप्ताह पैतृक संपत्ति की प्राप्ति में आ रही अड़चने भी दूर होंगी। सप्ताह की शुरुआत में किसी उत्सव अथवा मांगलिक कार्यक्रम में शामिल होने का अवसर प्राप्त होगा। सप्ताह के पहले की अपेक्षा सप्ताह का अंत ज्यादा शुभता और सौभाग्य लिए रहने वाला है। इस दौरान आप अपनी वाणी और व्यवहार से कठिन से कठिन कार्यों को भी सफलता से पूरा करने में कामयाब होंगे। इस दौरान आपके स्वजनों का पूरा सहयोग और समर्थन हासिल होगा। रिश्ते नाते की दृष्टि से यह सप्ताह आपके लिए पूरी तरह से अनुकूल रहेगा। पूरे सप्ताह आपको अपने माता पिता एवं भाई आदि से सहयोग और समर्थन मिलता रहेगा। लव लाइफ शानदार बनी रहेगी। जीवन साथी से सप्ताह के अंत में कोई सरप्राइज गिफ्ट मिल सकता है। आपके लिए उपाय है प्रतिदिन भगवान श्री गणेश जी की पूजा में श्री गणेश चालीसा का पाठ करें तथा बुधवार के दिन गाय को हरा चारा खिलाएँ। अब बात करते हैं तुला राशि वालों के लिए। तुला राशि के जातकों के जीवन में इस सप्ताह काफी आपाधापी बनी रहेगी। सप्ताह की शुरुआत में आपके सिर पर अचानक से बड़ी जिम्मेदारी का बोझ आ सकता है, जिसे निभाने के लिए आपको अधिक परिश्रम और प्रयास की आवश्यकता रहेगी। तुला राशि के जातकों को इस सप्ताह संघर्ष के बाद ही सफलता मिलने के योग बनेंगे। इस सप्ताह आप अपनी योजनाओं का खुलासा दूसरों के सामने करने से बचें, अन्यथा आपके विरोधी उसमें अड़ंगे लगाने की साजिश रच सकते हैं। इस पूरे सप्ताह आप अपने विरोधियों से सतर्क रहें, क्योंकि वो आपकी कमजोरियों का लाभ उठाने की कोशिश कर सकते हैं। यदि आप व्यवसाय से जुड़े हैं तो धन के लेन देन में सावधानी रखें और किसी योजना अथवा कारोबार में सोच समझकर निवेश करें। भूल कर भी जल्दबाजी में कोई बड़ा निर्णय ना लें। रिश्ते नाते की दृष्टि से यह सप्ताह मिला जुला साबित होगा। इस सप्ताह कुछ घरेलू समस्याओं को दूर करने के लिए परिजनों के साथ संवाद होगा और कुछ बड़े मसलों का हल भी निकल सकता है। तुला राशि के जातकों को प्रेम संबंधों में सावधानी के साथ आगे बढ़ने की आवश्यकता रहेगी। भावुकता में आकर कोई गलत निर्णय लेने से बचें। जीवन साथी के साथ कुछ चीजों को लेकर मतभेद बन, बनकर उभर सकते हैं। आपके लिए उपाय है प्रतिदिन देवी दुर्गा की पूजा एवं कनक धारा स्त्रोत का पाठ करें। अब जानते हैं वृश्चिक राशि वालों के लिए, तो वृश्चिक राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह मिश्रित फलदायी रहने वाला है। इस सप्ताह आपको आपको पास के फायदे में दूर का नुकसान करने से बचने की जरूरत रहेगी। भूल कर भी किसी काम में शॉर्टकट ना अपनाएं और ना ही नियम कानून का उल्लंघन करें, अन्यथा आपको आर्थिक और मानसिक परेशानियां झेलनी पड़ सकती हैं। सप्ताह की शुरुआत में कामकाज के सिलसिले में लंबी दूरी की यात्रा करनी पड़ सकती है। यात्रा के दौरान अपनी सेहत और सामान का विशेष ध्यान रखें। वृश्चिक राशि के लोगों को इस सप्ताह अपने कार्य क्षेत्र में अपने सीनियर और जूनियर दोनों के साथ बेहतर तालमेल बनाकर चलने की आवश्यकता रहेगी। इस सप्ताह विरोधी आप पर हावी होने की कोशिश कर सकते हैं। सगे संबंधियों की तरफ से भी कोई विशेष सहयोग या समर्थन नहीं मिलने के कारण आपका मन थोड़ा सा अच्छा नहीं रहेगा। आर्थिक दृष्टि से यह सप्ताह सामान्य लाभकारक रहेगा। वृश्चिक राशि के जातकों को अनावश्यक खर्च करने से बचना होगा, अन्यथा उनका बना बनाया बजट बिगड़ सकता है। सप्ताह के पूर्व में आपके जीवन साथी के साथ किसी बात को लेकर नोकझोंक हो सकती है, हालाँकि अंत तक रिश्ते सामान्य हो जाएँगे। प्रेम संबंध सावधानी के साथ आगे बदम सावधानी के साथ आगे कदम बढ़ाएँ, खान पान और दिनचर्या का सही इस्तेमाल करें। आपके लिए उपाय है हनुमान जी को गुड़ चने का भोग लगाकर चालीसा, हनुमान चालीसा का सात बार पाठ करें। जानते हैं धनु राशि वालों के लिए, तो धनु राशि के जातकों के लिए सप्ताह काफी भागदौड़ वाला रहने वाला है। सप्ताह की शुरुआत से ही आपके सिर पर जिम्मेदारियों का बोझ बना रहेगा, जिसे पूरा करने के लिए आपको अधिक परिश्रम और प्रयास करने पड़ेंगे। इस सप्ताह नौकरी पेशा लोगों को कामकाज के सिलसिले में लंबी दूरी की यात्रा करनी पड़ सकती है। यात्रा थकान भरी तथा उम्मीद से कुछ कम फल देने वाली रहेगी। धनुराशि के जातकों को इस सप्ताह जीवन में आगे जीवन में आने वाली अड़चनों से निराश हुए बगैर अपने कार्यों को बेहतर तरीके से पूरा करने का प्रयास करना चाहिए, क्योंकि सप्ताह के अंत तक आपको आपकी मेहनत का सकारात्मक फल मिलता हुआ नजर आएगा। सप्ताह के मध्य में किसी बड़े कार्य को संपन्न करने के लिए अपनी जमा पूंजी से धन निकाल कर खर्च करना पड़ सकता है। परीक्षा प्रतियोगिता की तैयारी में जुटे छात्रों को आलस्य से बचने की आवश्यकता रहेगी। रिश्ते नाते की दृष्टि से यह सप्ताह मिला जुला साबित होगा। इस सप्ताह परिवार के लोगों के साथ अनावश्यक तर्क वितर्क न करें। सगे भाई बहनों से सहयोग और समर्थन अपेक्षा के अनुरूप नहीं मिल पाएगा। लव लाइफ में कुछ दिक्कतें आ सकती हैं। लव पार्टनर से मेल मुलाकात ना हो पाने के कारण मन थोड़ा नाराज रहेगा। जीवन साथी की खराब सेहत आपकी चिंता का विषय बनी रहेगी। हालाँकि स्वयं की सेहत और दिनचर्या को सही बनाए रखने का भी प्रयास करना होगा। आपके लिए उपाय है, प्रतिदिन भगवान श्री विष्णु की पूजा में केसर का तिलक लगाकर करें तथा श्री विष्णु सहस्त्रनाम का पाठ करें। अब आइए जानते हैं मकर राशि वालों के लिए। मकर राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह अनुकूल और फलदायक साबित होने जा रहा है। इस सप्ताह आपके सोचे हुए कार्य समय पर पूरे होते नजर आएँगे, जिसके कारण आपके भीतर एक अलग ही उत्साह और ऊर्जा बनी रहेगी। सप्ताह की शुरुआत में आपके कामकाज में छोटी मोटी दिक्कतें आ सकती हैं, लेकिन आप उसे अपनी बुद्धि और विवेक से दूर करते हुए अपने कार्यों में मनचाही सफलता प्राप्त करेंगे। इस सप्ताह आप अपने विरोधियों पर विजय प्राप्त करेंगे। कार्य क्षेत्र में आपकी प्रतिभा का लोहा आपके विरोधी भी मानेंगे। यदि आपका कोई मामला कोर्ट कचहरी में चल रहा है तो उसमें फैसला आपके हक में आ सकता है। कुल मिलाकर परिस्थितियां आपके अनुकूल रहेंगी। व्यवसाय की दृष्टि सप्ताह के मध्य तक का समय अत्यंत ही शुभ रहेगा। इस दौरान आप कोई बड़ी कारोबारी डील कर सकते हैं। व्यवसायिक यात्राएँ सफल एवं लाभप्रद साबित होंगी। नौकरी पेशा लोगों के पद और वेतन आदि में वृद्धि हो सकती है। रिश्ते नाते की दृष्टि से यह सप्ताह पूरी तरह से अनुकूल है। स्वजनों के साथ प्रेम व्यवहार बना रहेगा। परिवार के साथ हँसी खुशी समय बिताने के अवसर प्राप्त होंगे। प्रेम संबंध में लव पार्टनर के साथ आपसी विश्वास और नजदीकियां बढ़ेंगी। संतान पक्ष से जुड़ी कोई बड़ी चिंता दूर होने पर आप राहत की सांस लेंगे। आपके लिए उपाय है, प्रतिदिन श्री हनुमान जी की पूजा में सुंदरकांड का पाठ करें। अब आइए जानते हैं कुंभ राशि के जातकों के लिए। तो कुंभ राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह मिश्रित रहेगा। इस सप्ताह अधिक भागदौड़ अधिक भागदौड़ करने के बावजूद कामकाज में मनचाही सफलता न मिल पाने के कारण मन में असंतोष की स्थिति बनी रहेगी। छात्र वर्ग के मन में परीक्षा प्रतियोगिता आदि को लेकर चिंता बनी रहेगी। सप्ताह के पहले में परिवार के किसी बुज़ुर्ग सदस्य की खराब सेहत को लेकर मन चिंतित रहेगा। कुंभ राशि के जातकों को असफलता अथवा नुकसान से बचने के लिए प्रत्येक कार्य को समय पर पूरा करने का प्रयास करना चाहिए। इस सप्ताह किसी भी काम को टालने की प्रवृत्ति से बचें। यदि आप किसी भूमि भवन का क्रय अथवा विक्रय करने की योजना बना रहे हैं तो उससे जुड़ा निर्णय लेने से पहले अपने शुभ चिंतकों की राय अवश्य लें। इस सप्ताह कागज़ी काम में लापरवाही न बरतें, अन्यथा परेशानियाँ झेलनी पड़ेंगी। सत्ता सरकार से जुड़े लोगों से बेवजह पंगा न लें। रिश्ते नाते की दृष्टि से यह सप्ताह मिला जुला रहने वाला है। सप्ताह की शुरुआत में किसी प्रिय व्यक्ति से जुड़ा अप्रिय समाचार मिल सकता है। संतान से जुड़ी कोई बड़ी समस्या आपकी चिंता का कारण बनेगी। प्रेम संबंध में गलतफहमियाँ पनप सकती हैं। वैवाहिक संबंधों को मधुर बनाए रखने के लिए जीवन साथी के साथ बेहतर तालमेल बनाए रखें। आपके लिए उपाय है, प्रतिदिन भगवान शिव की पूजा में रुद्राष्टक का पाठ करें। शनिवार के दिन पीपल के नीचे चार मुख का दिया जलाएँ। अब आइए जानते हैं आज की आखिरी राशि मीन राशि वालों के लिए। तो मीन राशि के जातकों के लिए यह सप्ताह अपने भीतर क्रोध और अभिमान को आने से बचाना होगा, अन्यथा आपके बने बनाए काम भी बिगाड़ सकते हैं। इस सप्ताह घर और बाहर दोनों जगह अनावश्यक तर्क वितर्क करने पर आपको खासा नुकसान उठाना पड़ सकता है। यदि पैतृक संपत्ति को लेकर आपका स्वजनों के साथ कोई विवाद चल रहा है तो उसके लिए कोर्ट कचहरी जाने की बजाय आपसी सहमति से सुलझाना बेहतर रहेगा। इस सप्ताह मीन राशि के जातकों को कार्य क्षेत्र में अपने विचार दूसरों पर थोपने से बचते हुए प्रोफेशनल तरीके से काम करने की आवश्यकता रहेगी। यदि आप ऐसा नहीं करते हैं तो आपकी प्रतिष्ठा में कमी आ सकती है। सप्ताह के मध्य में आपको अपनी सेहत का विशेष ध्यान रखना होगा। इस दौरान आपको पेट संबंधी दिक्कतें हो सकती हैं। विद्यार्थी वर्ग के लिए सप्ताह अध्ययन की दृष्टि से संतोषजनक नहीं रहने वाला है। उच्च शिक्षा की प्राप्ति में आ रही दिक्कतें बढ़ सकती हैं। रिश्ते नाते की दृष्टि से यह सप्ताह थोड़ा प्रतिकूल रहेगा। इस सप्ताह स्वजनों के भीतर प्रेम और विश्वास की कमी दिखाई देगी। प्रेम प्रसंग में कुछ एक अड़चने आ सकती हैं। प्रेम संबंध में गलतफहमियां पनप सकती हैं। जीवन साथी की किसी जिद के चलते घर में तनाव का माहौल भी देखने को मिल सकता है। आपके लिए उपाय बनता है, प्रतिदिन पूजा में श्री राम रक्षा स्तोत्र का पाठ करें। यह आपके लिए बहुत ही अच्छा साबित होगा। तो दोस्तों, ये जानकारी थी 2 दिसंबर से लेकर 8 दिसंबर के बीच आपके साप्ताहिक राशिफल के बारे में। आपको कैसा लगा आप हमें कमेंट करके ज़रूर बताएँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, चैनल में अगर आप नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।